नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9NEWS. देश भर में छात्र जो है पूरी तरह से आग बबूला हो रहे हैं और इन सब के बीच में विपक्ष के साथ साथ तमाम नेताओं का उन्हें समर्थन मिल रहा है। हालांकि मोदी सरकार के मंत्री, उनके नेता ये कह रहे हैं कि आज राजनीतिक दल जो है छात्रों को भड़काने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। उनको भड़काने से पहले या दल के, के ग्राउंड में उतरने से पहले ही छात्र जो है आग बबूला हुए हुए थे और वो ग्राउंड पे उतर रहे थे। लेकिन आज गोदी मीडिया जो अपनी ज़मीर बेच दी है, उन बेशर्मों से बात कर कोई फ़ायदा नहीं उनके बारे में। इस बीच में आ, किसानों के मसीहा रहे, किसानों के आंदोलन चलाने वाले rakesh tikait ने भी बड़ा बयान दिया है। उस बड़ा बयान का मैं जिक्र करूं उससे पहले आप दर्शकों को बता दूं कि क्या है बड़ी खबर। बड़ी खबर यही है कि agnipath protest को लेकर, जी हाँ, agnipath के खिलाफ दिल्ली में कूच के लिए पूरी तरह से ट्रैक्टर ट्रैक्टर तैयार है। जब ट्रैक्टर का जिक्र आता है तो आप समझ जाते हैं कि किसका मैं बात कर रहा हूँ। जी हाँ, rakesh tikait का। rakesh tikait ने दिया है देशव्यापी विरोधों का ऐलान। उन्होंने कहा कि अगर इसकी वापसी नहीं होती है तो फिर इसको लेकर सड़कों पर उतर जाएंगे छात्रों के समर्थन में। यानी कि एक तरफ जब छात्र यूपी, बिहार, दिल्ली, मुंबई, महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, हरियाणा, पंजाब, बहुत सारे राज्यों में छात्र जो हैं पूरी तरीके से हंगामा कर रहे हैं, आगजनी कर रहे हैं, बस बस को जला रहे हैं। और मैं बार बार कह रहा हूं कि इससे आपको हक नहीं मिलेगा। प्रोटेस्ट कीजिए, शांतिपूर्वक कीजिए, किसानों से सीखिए आप, उन्होंने किस तरह से किसे किया। सात सौ किसान शहीद हुए तब जाके उन्हें हक मिला, वो भी पूरी तरीके से हक नहीं मिला। बहरहाल तो छात्र एक तरफ जो है उनको बदनाम कर रहे हैं, गोदी मीडिया की विपक्ष जो है उनको बरगला रही है। rakesh tikait का उन्हें समर्थन मिला है, दिल्ली कूच करने वाले हैं, कर भी सकते हैं, इस तरह की धमकी मोदी सरकार को दे रहे हैं। यानी कि agnipath scheme लगातार छात्र, नौजवान और तमाम विपक्ष के नेता यही कह रहे हैं कि इससे देश नौजवानों का भविष्य खत्म हो जाएगा, उनका सपना मर जाएगा। लेकिन वहीं बीजेपी इसको तारीफ के पुल बांध रहे हैं। देखना होगा कि आखिर क्या वाकई में जो है आंदोलन होगा, इसको लेकर ये एक बड़ा सवाल है। चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहें SPN9NEWS. नमस्कार।